Number two, a group of 360 people were asked to vote for their favourite season from the three seasons rainy, winter and summer. 360 लोगों से उनके फेवरेट सीजन के बारे में पूछा गया कि वोट कीजिए आपका फेवरेट सीजन कौन सा है, और तीन सीजन्स के बारे में पूछा गया, समर, रेनी और विंटर। यहाँ पे दिया हुआ है which season got the most votes, तो कौन से सीजन को सबसे ज्यादा वोट्स मिली। टोटल पीपल 360 है, तो उन 360 लोगों में से समर को पसंद करने वाले लोग हैं नंबर ऑफ वोट्स 90। इसी तरह से रेनी सीजन को पसंद करने वाले हैं 120 पीपल, विंटर सीजन को पसंद करने वाले हैं 150 पीपल। ये इस इंफॉर्मेशन से पता चल रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, which season got the most votes, सबसे ज्यादा कौन से सीजन को वोट्स मिली हैं, यानी कौन सा सीजन सबसे ज्यादा पसंद किया गया है। अब आप ही देख लीजिए, सबसे ज्यादा तो विंटर के हिस्से में है। 360 लोगों में से विंटर पसंद करने वाले सबसे ज्यादा लोग हैं, यानी कि 150। तो फर्स्ट का आंसर हो जाता है विंटर सीजन। तो फर्स्ट का आंसर हुआ विंटर सीजन। सेकंड पे देखते हैं, सेकंड पार्ट पे find the central angle of each sector. Her sector का सेंट्रल एंगल निकालिए। अब सेंट्रल एंगल क्या होता है, जब हम कोई पाई चार्ट बनाते हैं ना, तो पाई चार्ट बनाने के लिए हमें सर्कल की जरूरत पड़ती है, और सर्कल के अंदर डिवीजन करने के लिए हमें एंगल की जरूरत पड़ती है। वो जो एंगल होता है ना, उसी को हम सेंट्रल एंगल बोलते हैं। अब अगर इनका सेंट्रल एंगल निकालना है तो उसका तरीका ये होता है, सबसे पहले तो जो भी आपको इन्फॉर्मेशन ये दी हुई होती है, ये जो है नंबर में लिखा होता है, आपको इसका सम करना होता है। ये जो तीन चीज़ें दी हुई है ना, इनका सम करते हैं, और इनका सम मुझे पता है कि ये 360 पीपल है। अब समर के हिस्से में कितना आता है, देखिए समर टोटल पीपल है 360, 360 में से 90 लोगों को समर पसंद है, यानी कि 90 अपॉन 360, 360 में से 90 लोगों को समर पसंद है। अब सेंट्रल एंगल निकालने के लिए हम इसको 360 डिग्री से मल्टीप्लाई करते हैं। ये जो है 360 होता है ना, ये क्यों होता है ये मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जो सर्कल होता है ना पूरा का पूरा, वो पूरा सर्कल 360 डिग्री का होता है, तो इसलिए यहाँ पे हमेशा 360 डिग्री से मल्टीप्लाई करते हैं। आप ये मत समझना कि यहाँ नीचे 360 है तो इसलिए किया है, नहीं, यहाँ नीचे तो कुछ भी हो सकता है, यहाँ मल्टीप्लाई में हमेशा ही 360 डिग्री आएगा। अब इसे सॉल्व करके आंसर निकालते हैं। तो 360 से 360 ये पूरा कट गया, यहाँ 90 ये 1 है ना, तो 90 वन ज़ा 90, तो 90 डिग्री जब पाई चार्ट बनेगा ना, तो उसमें जो 90 डिग्री का जो हिस्सा होगा वो समर के हिस्से में आएगा। चलिए सेकंड है रेनी।
जो रेनी सीजन है ये 360 लोगों में से 120 लोगों को पसंद है। तो ये तो हुआ इसका फ्रैक्शन। अब इसका सेंट्रल एंगल निकालना है तो मल्टीप्लाई करेंगे 360 डिग्री से। डिग्री इसलिए क्योंकि हम एंगल निकाल रहे हैं। तो 360 से 360 पूरा कट गया, ये वन पे और ये वन पे। अब 121 जार 120 और ये डिग्री है ना, तो ये डिग्री 120 डिग्री। तीसरा सीजन है विंटर। तो विंटर के हिस्से में 360 लोगों में से 150 लोगों को विंटर पसंद है और इसका सेंट्रल एंगल निकालेंगे तो हम 360 डिग्री से मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरह यहाँ ये 361 पे, ये 361 पे, 151 जार 150 डिग्री। इस तरह से ये इनके सेंट्रल एंगल्स आते हैं। सेंट्रल एंगल निकालने के बाद आपको बनाना होता है पाई चार्ट। तो पाई चार्ट बनाने के लिए देखिए, सबसे पहले आप बनाएंगे एक सर्कल। ये मैंने बना के रखा हुआ है सर्कल, ये सर्कल है, ये रहा। अब इस सर्कल पे मुझे समर सीजन, रेनी सीजन और विंटर सीजन, इन तीनों सीजन्स को दिखाना है। सबसे पहले सर्कल बनाने के बाद ये जो इसका सेंटर होता है, इससे आप एक लाइन ज्वाइन कर लें यहां पे इस तरह से। अब मुझे दिखाना है समर। अब समर देखिए आप, समर के हिस्से में है 90 डिग्री, तो इस लाइन को मैं बेस लाइन मान के यहां पे 90 डिग्री का एंगल बनाता हूं। और 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे आप डी से। एंगल बनाने का तरीका देख लें जिस बच्चों को नहीं आता हो। ये जो लाइन होती है इसको इस लाइन के बिल्कुल एग्जैक्ट ऊपर रखा जाता है और इस पॉइंट को बिल्कुल ये जो आपका ये उगता हुआ सूरज सा दिख रहा है ना, इसके यहाँ सेंटर में ये जो लाइन है इस पे रखा जाता है। तो बड़े ध्यान से रखना ऐसे। अब 90 का एंगल बनाना है आपको। डी के ऊपर ना दो तरह की काउंटिंग दिख रही है, एक नीचे एक ऊपर। ये जीरो से स्टार्ट हो रही है, यहाँ पे ये 180 है। अब जब आपको इस लाइन के ऊपर एंगल बनाना है, यानी कि ये तो जीरो से स्टार्ट होगा, तो आप वो लाइन को चूज करेंगे जहां पे जीरो है, यानी कि अंदर वाली तरफ। तो अंदर की गिनती को आपको कंसिडर करना है। और देखिए 0, 10, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, ये 90 आ गया। तो 90 के सामने यहां से आप डॉट लगा लेंगे। अब इस सेंटर से और इस डॉट के ऊपर बिल्कुल स्ट्रेट इस तरह से अपने स्केल को रखेंगे और जो सर्कल के अंदर अंदर का हिस्सा है इसे ऐसे पूरा कर देंगे। तो ये जो सर्कल है ना, ये आपका इस डिवीजन में बट गया। ये जो पार्ट बना है ना, ये 90 डिग्री बना, ये आया समर के हिस्से में, तो इसके अंदर आप समर लिख देंगे।
ये समर का हुआ। समर के बाद रेनी, रेनी सीजन जो है उसके हिस्से में है 120 डिग्री। और 120 डिग्री आप बनाएंगे, ये जो लाइन है ना, थोड़ा सा अब आप इसको टेढ़ा कर लें क्योंकि आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। अब इस लाइन पे रख के आप 120 का एंगल बनाएंगे। तो अपने डी को बड़े ध्यान से रखेंगे, इस पॉइंट को बिल्कुल इस सेंटर पे, और लाइन बिल्कुल लाइन के ऊपर आनी चाहिए। ऐसे रखा, ये लाइन रखा। अब एंगल तो यहाँ से शुरू होगा ना, जीरो यहाँ होगा, तो जीरो अंदर गिनती शुरू हो रही है ना, तो अंदर की काउंटिंग को आप कंसिडर करेंगे। तो zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred, one hundred ten, one twenty. यहाँ वन ट्वेंटी आया तो यहाँ पे ऐसे डॉट लगा लेंगे। अब इस डॉट से और बिल्कुल इसके सेंटर से होते हुए अपनी स्केल को बिल्कुल स्ट्रेट रखेंगे ऐसे, और सर्कल के अंदर अंदर की तरफ ये लाइन खींच के इसे डिवाइड कर देंगे। तो ये जो पोर्शन हुआ ना, ये 120 डिग्री का सेक्टर बना। ये सेक्टर बन जाता है जब दो रेडियस ऐसे टच होते हैं। तो ये जो पार्ट है ये 120 डिग्री है और ये आपका रेनी सीजन है। अब बचा तीसरा विंटर। विंटर के हिस्से में है 150 डिग्री। अब लास्ट तीसरा है ना, और ये आपका तीसरा ही पोर्शन है, तो इसे आपको बनाने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक 150 डिग्री ही आया होगा, नहीं तो आप चेक कर लें। देखिए इस पोर्शन को देखना है ना कि कितने डिग्री का एंगल है, तो इस लाइन के ऊपर इसे रखेंगे अपने डी को बिल्कुल ध्यान से ऐसे। ये जीरो अंदर है तो अंदर की काउंटिंग पे देखेंगे। ये देखिए अंदर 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 गए हम, तो बिल्कुल ये जो 150 वाली लाइन है ये बिल्कुल इसी के ऊपर आ रहा है। तो जो लास्ट चीज़ होती है ना, लास्ट चीज़ ऑटोमेटिक अपने आप ही उतनी ही आती है जो बच जाती है। तो ये पाई चार्ट बनाने का तरीका होता है। मैं एक बार फिर से इसको रिपीट करता हूँ। देखिए पाई चार्ट बनाने के लिए ना आपको एंगल की ज़रूरत पड़ती है, जिसे हम सेंट्रल एंगल बोलते हैं। और सेंट्रल एंगल निकालने का तरीका ये होता है, जिन चीज़ों की बात चल रही होती है, जैसे टोटल 360 लोग थे और उनमें से 90 लोगों को समर पसंद था, तो पहले तो निकलता है ये आपका फ्रैक्शन, और जो भी ये फ्रैक्शन आएगा उसकी हमेशा 360 से मल्टीप्लाई करनी है, हमेशा हर बार, तो आपके एंगल निकल के आ जाते हैं। फिर इन एंगल्स को आपको सर्कल के ऊपर बना के अपने सर्कल का पार्टीशन कर देना है। अब जिस जिस चीज़ के हिस्से में जो जो चीज़ आई है उसको अंदर आप मेंशन ज़रूर करें। ये विंटर का हिस्सा था ना, तो ये विंटर है। तो इस तरह से आपका पाई चार्ट बनता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।